Good morning and welcome everyone for the daily news analysis for 8th of June 2020. So guys, in today's daily news analysis, we are going to talk about these important news articles. India का चाइना को ये कहना है restore April status along line of actual control. तो दोनों देशों के लेफ्टिनेंट जनरल्स के बीच में जो मीटिंग हुई तो उस मीटिंग में India ने अपना पक्ष रखते हुए ये कहा कि आपको ओरिजिनल जो स्टेटस है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के अराउंड वो आपको रिस्टोर करना जरूरी है। और इसी के साथ साथ will see these things जो कि आज के डीएनए के लिए हमारी इंपॉर्टेंट रहेंगी। दिल्ली के chief minister, Delhi hospitals only for its residents. Residents जो हैं उन्हीं के लिए दिल्ली के हॉस्पिटल्स हैं। ये एक jingoism because of COVID nineteen, will will analyse this part as well. And then इसके अलावा 15 पेज यानी कि बिजनेस पेज पे मंडे को कुछ ज्यादा नहीं आता है, तो आज बिजनेस पेज पे हमारी Important News Articles ना होने की वजह से न्यूज़पेपर में ज्यादा कुछ नहीं है। Restore April status, Chhattisgarh completes 37% yearly targets under MGNREGA in 2 months. China's internal pressures are driving Xi Jinping's tough stance on border. तो यानी कि उनका ये कहना है, एक एनालिस्ट हैं, उनका ये कहना है कि जो इंटरनल प्रेशर है शी जिनपिंग चाइनीज प्रेसिडेंट पे, उस वजह से चाइना ये जो है टफ स्टैंड ले रहा है India के अगेंस्ट बॉर्डर पे। और ताइवान में जो चल रहा है, हांगकांग में जो चल रहा है, उसे उसको शी जिनपिंग की नाकामयाबी मानी जाती है। इस वजह से चाइना शायद ये चीजें कर रहा है कि India को परेशान करना बॉर्डर पे, ताकि अपनी रेपुटेशन जो अभी एग्जिस्टिंग लीडरशिप है चाइना की, उनकी अपनी रेपुटेशन बची रह सके। तो ये सारे आर्टिकल्स हैं, एक वन बाय वन इनको डील करेंगे। India solar ferry sails into the global contest amid pandemic, Padma awards portal goes live. Padma awardees जो है उनका जो पोर्टल है उसको लाइव कर दिया गया है। Then center must help states put economies, put their economies back on track. Brazil could quit WHO. Brazil ने ये कहा है कि WHO की नाकामयाबी के चलते ब्राजील WHO को क्विट कर सकता है, इसको भी देखेंगे। Bank loan contracts, bank loans contract again as business remains moribund. तो बैंक लोन्स में गिरावट देखने को मिल रही है, जो नए बोरोवर हैं वो सामने नहीं आ रहे हैं। Important news articles from Sunday newspaper. जैसा कि आपको पता है कि मैं संडे का न्यूज़पेपर एनालाइज नहीं करता हूं, तो हम संडे के न्यूज़पेपर के जो Important Articles हैं उनको भी आज के Daily News Analysis के साथ देखेंगे। Then India facing demand recession. तो स्टार्ट करते हैं guys. As I was telling you that fee is going to increase, uh, at that time many of you were taking me casually. अब जिनको अनअकैडमी प्लस ज्वाइन करना है तो फी थोड़े सा बढ़ा दी गई है।
जो टू इयर्स के लिए जो फी थी वो आपकी सिक्सटी फोर थाउजेंड कर दी गई है। अब अभी भी ये टेन परसेंट डिस्काउंट चल रहा है, यानी कि आपको फिफ्टी नाइन थाउजेंड के अराउंड कुछ पे करने पड़ेंगे, फिफ्टी एट थाउजेंड के अराउंड। तो अभी भी आप Jatin Y T seventy one code use करके, पहले ये जो सेवेंटी फाइव परसेंट ऑफ था इसे अब सिक्सटी सेवन परसेंट कर दिया गया है। तो अभी भी आप टेन परसेंट डिस्काउंट ले सकते हैं। ये गॉड नोज ये कब जो है टेन परसेंट डिस्काउंट भी खत्म कर दिया जाएगा, तो it's better. And E M I facility is now available on six, twelve and twenty four months subscription. तो सभी कार्ड्स पे एक बार आप चेक कर सकते हैं, सभी कार्ड्स पे ई एम आई अवेलेबल है कि नहीं, लेकिन H D F C card पे ई एम आई अवेलेबल है। अभी ये थोड़े दिन में फिर से ये Jatin Y T seventy one वाला जो कोड है इसके ऊपर जो डिस्काउंट मिल रहा है गाइज वो भी शायद वेव ऑफ हो जाएगा, अब खत्म हो जाएगा, तो इसीलिए इट्स बेटर। और गवर्नेंस कोर्स जो थर्ड ऑफ जून से स्टार्ट हुआ था इस वजह से, और Polity का जो कोर्स है ट्वेंटी फिफ्थ में से हमारा स्टार्ट हुआ था। मैं बार बार ये कहते हुए आ रहा हूं, these courses are going to be very useful for your preparation. Discounts apart, discounts को अगर हम साइड पे भी कर दें, ये सारे एक एक करके जो हर महीने एक ये कोर्स लाया जाएगा, कोई ना कोई एक कोर्स ऐसा, तो इसके लिए आप अनअकैडमी प्लस ज्वाइन कर सकते हैं। You have to use this code Jatin Y T seventy one in order to get ten percent discount on your subscription. Then ये है मेरी अनअकैडमी की प्रोफाइल। आप यहाँ पे ये जो हैट्स हैं ये डाउन ये डेडिकेट कर सकते हैं मेरे को, अगर आपको लगता है कि मैं अच्छा काम कर रहा हूँ एजुकेशन के अरीना में। अनअकैडमी प्लस ज्वाइन करने के बाद आपको मेरे सभी कोर्सेज का एक्सेस मिल जाएगा। जैसे कि हमने यहाँ पे Current Affairs का एक नया कोर्स स्टार्ट किया था, जिसमें कि फर्स्ट ऑफ जून से ये कोर्स स्टार्ट हुआ है, जिसमें कि हम मेंस के क्वेश्चन आंसर्स को पॉइंट फॉर्मेट में Daily News Analysis को एक वे से एडिटोरियल्स को स्टडी करते हैं। तो आप लोग उस कोर्स को भी ज्वाइन करने के लिए अनअकैडमी प्लस पे सब्सक्राइब कर सकते हैं। This is how you have to choose UPSC CSE and then clicking on get subscription you will be redirected to this my profile. And आज by the mid of the day दो बजे के अराउंड जो है सेकेंड हाफ में आपकी ये मैगजीन जो है मई मंथ की वो लाइव कर दी जाएगी, तो आप Jatin Verma dot O R G से मैगजीन डाउनलोड कर सकते हैं। Then these are my courses. Again ये 25 मई से कोर्स शुरू हुआ था, जो कोर्स स्टार्ट हुआ था। बार बार मैं दोबारा से रिपीट नहीं करूंगा कि एक बार तो डिस्काउंट खत्म हो चुका है, बट ये जो कोर्स है ये तीन महीने चार महीने के बाद आएगा अब दोबारा से। तो इट्स बेटर कि you join ASAP and take the benefit from these courses. आते हैं सीधा एडिटोरियल्स पे। आज एडिटोरियल्स काफी अच्छे हैं। ये एडिटोरियल में हमारे फॉर्मर वाइस प्रेसिडेंट जो कि पहले इंडियन फॉरेन सर्विसेज का, uh, का पार्ट रह चुके हैं, मिस्टर हामिद अंसारी, उन्होंने ये आर्टिकल लिखा है कि गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल की और ओपेक की, Gulf Cooperation Council basically Saudi Arabia की जो पावर है वो खत्म होते चले जा रही है, और यूएसए जो काफी लंबे टाइम तक यूएसए वर्ल्ड का सिक्योरिटी का जो रोल है, गल्फ की सिक्योरिटी का रोल, यूएई कंट्रीज का जो सिक्योरिटी का रोल है वो निभाते हुए आ रहा था। अब यूएसए ने यहाँ पे कोई रोल प्ले करना बंद कर दिया है धीरे धीरे से, और इस वजह से सऊदी अरेबिया की पावर कम हो रही है और ईरान की और बाकी इंडिविजुअल कंट्रीज जैसे कि यूएई है, कतर है, इनकी पावर, ओमन है, इनकी पावर बढ़ती हुई नजर आ रही है। तो काफी अच्छा article, very good insightful article, इसमें भी कुछ कुछ चीजें हम सीखने को मिलेंगी। तो ये आर्टिकल है और इसमें दो राइटर्स हैं इनका, paging the private sector in the COVID nineteen fight. तो राइटर्स का यहाँ पे कहना है कि the pandemic is a chance to bring in structural changes in the way India manages its health sector. Point format में इन्होंने आर्टिकल लिखा है, ऑप्शन वन, ऑप्शन टू, ऑप्शन थ्री। तो इसके अलावा हॉस्पिटल के इंफ्रास्ट्रक्चर को कैसे दुरुस्त किया जाए, लैब सर्विसेज को कैसे स्ट्रेंथन किया जाए, एंड then hospital infrastructure को कैसे स्ट्रेंथन किया जाए, इन इश्यूज पे राइटर्स ने लिखा है। तो ये काफी अच्छे से हम एनालाइज करेंगे आज के Daily News Analysis में। And then profit not profiteering, इसी से ही जुड़ा आर्टिकल है कि कोविड नाइनटीन को कैसे मैनेज किया जाए। एंड then ये राज्यसभा इलेक्शंस पे है ये आर्टिकल। जैसा मैंने आपको बताया था कि राज्यसभा इलेक्शंस ड्यू है, टेन स्टे, टेन स्टेट्स की जो सीट्स हैं वो वेकेट होने जा रही हैं, तो इस वजह से बीजेपी का क्या रोल रहेगा, बीजेपी की टैली कितनी होगी, इन सब चीजों के अलावा हम समझेंगे कि राज्यसभा क्यों इंपॉर्टेंट है आज के editorial एनालिसिस में। तो स्टार्ट करते हैं addressing the elephant in the room. ये जो एलिफेंट ट्रेजेडी हुई है केरला में उसको लेके ये आर्टिकल है। तो स्टार्ट करते हैं guys one by one. Restore April status along line of actual control, India talks with China cordial, diplomatic engagements will continue to resolve the issue, says Ministry of External Affairs. India has firmly conveyed its demand to China for restoring the status quo as existed in April along the border during the senior military commander talks on Saturday. The Ministry of External Affairs said the talks were held in a cordial and positive atmosphere and both the sides will continue the military engagements. तो ये मिलिट्री टॉक्स जो है, मिलिट्री कमांडर टॉक्स चलती रहेंगी। The Ministry of External Affairs said the talks were held in a cordial and positive manner. Back to governments, the talks which went on for several hours remained inconclusive, यानी कि कोई नतीजे पे ये टॉक्स नहीं पहुंची, बट हाँ डिस्कशन हुई, पॉजिटिव मैनर में डिस्कशन हुई, ये अपने आप में एक अच्छी बात है। While India was firm on restoring the status quo, India हमेशा ये कहते हुए आ रहा है कि फिफ्थ मई से पहले का जो स्टेटस को था उसको चाइना रिस्टोर करने में India की मदद करे। Then pull back of Chinese troops and equipment from inside Indian territory along the line of actual control. इसके साथ साथ it was conveyed that infrastructure development would go on in the Indian territory and that China had already developed infrastructure. जैसा कि चाइना ने अपनी साइड पे, ये चाइनीज साइड है, यहाँ पे तो इन्होंने इंफ्रास्ट्रक्चर बना लिया, रोड कनेक्टिविटी है, सब कुछ है। अब हमारा बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन जब यहाँ पे अपना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर रहा है तो चाइना को प्रॉब्लम हो रही है। और एक आर्टिकल आज हम देखेंगे जिसमें कि एक एनालिस्ट ने ये कहा है कि चाइना की जो इंटरनल पॉलिटिकल, अ, जो विद्रोह है या फिर जो एंटी शी जिनपिंग जो लोग हैं चाइना की पॉलिटिकल पार्टी में, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना में, उनके प्रेशर की वजह से वो उनको क्रिटिसाइज कर रहे हैं कि शी जिनपिंग के कार्यकाल में क्यों ताइवान हाथ से बाहर जा रहा है, शी जिनपिंग, शी जिनपिंग के कार्यकाल में क्यों यूएसए और चाइना डिस्प्यूट अपने चरम पे है, शी जिनपिंग के कार्यकाल में क्यों हांगकांग उनके हाथ से बाहर निकल रहा है। इसीलिए India को एक सॉफ्ट टारगेट मान के ये चीजें करी जा रही हैं। China's action violated the existing boundary agreement meant to preserve peace and tranquility on the border, and this was also communicated, it has been learned. A meeting was held between the corps commander, uh, uh, based in the Leh and Chinese commander on June 6, this Saturday, in Chushul Moldo region. Both sides agreed to peacefully resolve the situation, but talks were inconclusive. अभी कोई नतीजे पे ये टॉक्स, बातचीत अभी नतीजे पे नहीं पहुंची है, तो ये सारी चीजें हैं। Then, then coming here, थोड़ा नहीं बहुत है, वेरी नाइस, थोड़ी इंक्रीज नहीं है, बहुत ज्यादा इंक्रीज है, बट आपको समझना होगा कि अनअकैडमी को ये जो इंक्रीज है इससे सिर्फ 5 या 6,000 का फायदा होगा, बाकी सब जीएसटी में चला जाएगा। जीएसटी एजुकेशन पे 18% है, लेकिन बाकी सारी चीजों पे, मोबाइल फोन्स पे, लग्जरी मोबाइल फोन्स पे, एक्सपेंसिव मोबाइल फोन्स पे जीएसटी 12% है, राइट। तो ये सारी चीजें हैं। 64,000 में से अगर आप माइनस भी करते हैं तो आपके कमेंट्स काफी अच्छे रहते हैं, थोड़ा नहीं बहुत है सर, महंगाई बढ़ा दी है ना, very nice. So this is there. Communications open. The government is still hopeful of a resolution of the standoff that has lasted weeks. 60, uh, the Ministry of, uh, External Affairs said both the sides have maintained communications through diplomatic and military channels in the recent weeks and called for an early resolution to the situation at the line of actual control. तो ये सब चीजें करी जा रही हैं। Then the senior military commander level talks are at the highest level so far in the series of military and diplomatic communications that two sides have held to address the standoff. Tensions between the two sides have continued for more than a month now. और ये सारी चीजें जो हो रही हैं इसी के बीचों बीच ये चीजें चलती हुई। Then coming here, uh, the two sides will continue the diplomatic and military engagements to resolve the situation without elaborating on developments on the ground. ये सारी चीजें हैं और दोबारा से इसे रिपीट करने का कोई सेंस नहीं बनता। हम पिछले काफी दिनों से पढ़ते हुए आ रहे हैं कि इससे पहले डोकलाम क्राइसिस हुआ था, अब जो है दौलत बेग ओल्दी, पैंगोंग सो लेक के पास, दौलत बेग ओल्दी लेक के पास, ये सारी जो क्राइसिस है ये तीन, तीन सेक्टर्स में हमने देखा कि वेस्टर्न सेक्टर में और अरुणाचल के पास ईस्टर्न सेक्टर में भी इस बार जो ये क्राइसिस है देखने को मिल रहा है। Uttarakhand, Jammu and Kashmir, Uttarakhand, then western sector, middle sector and eastern sector. ऐसा पहली बार हुआ है कि तीन सेक्टर्स पे चाइना India को टक्कर देते हुए। और इस बार जो मिलिट्री बिल्डअप है वो कोई पहले की तरह नहीं है कि गलती से कोई एक जीप जो है वो India के इलाके में घुस आई या बॉर्डर इंट्रूजन है, नहीं। This is well planned as per the experts. Communications between the senior military commanders will ensure that tensions don't flare up on the ground as talks continue at the highest levels to find a way to resolve the issue. Right, so this is there. Then China ratchets up, uh, media blitz on line of actual control. तो ये चाइना के टीवी चैनल्स के कुछ कुछ दृश्य हैं यहाँ पे जो साइट्स हैं। चाइना अपने आप को ये दिखा रहा है कि काफी ज्यादा रिटेलिएटरी रुख अपनाते हुए चाइना किसकी तरफ, ताइवान की तरफ। तो for the second time in one week Chinese state media outlets have showcased military exercises tailored to high altitude regions, linking the drills to the ongoing tensions with India along the line of actual control. The People's Liberation Army of China organized a large-scale maneuver operations featuring thousands of paratroopers plus armored vehicles to the country's high altitude northwestern region over a long distance from central China's Hubei province. तो ये कुछ, अ, मॉक ड्रिल एक्सरसाइजेस की तरह आर्मी जो कर रही है उनको टीवी चैनल्स पे कुछ इस तरह दर्शाया जा रहा है कि India के साथ जो बॉर्डर डिस्प्यूट चल रहा है उसके लिए आर्मी प्रिपेयर कर रही है। The global times एक न्यूज़पेपर जो है that plays a key role in the external propaganda of the Chinese government said of the latest drill that the entire process was completed in just a few hours, demonstrating China's capability of quickly reinforcing border defenses when necessary. China ने पास्ट में भी ऑफिशियल मीडिया को यूज किया है to showcase military drills amid tension, uh, territorial disputes approach. ये जो अप्रोच है ये चाइना मिलिट्री लेती है as a struggle for people, as a struggle for public opinion, to twist the public opinion, to tilt the public opinion in favor of Chinese establishment, Chinese government, ये सब किया जाता है, right? Maneuvers aimed at Taiwan are frequently showcasing on, they are frequently showcasing on these things. Now coming here to this other part, just one minute. Then the official PLA Daily in an August 2007 article described the strategy as aimed to fully integrate the publicity forces of the public opinion, radio, TV, यानी कि हम बॉर्डर पे क्या कर रहे हैं ये दिखाने के लिए। जब कोविड नाइनटीन अच्छे से नहीं मैनेज हुआ, ताइवान जो अपना इंटरनल पॉलिटिक्स में जो भी चीजें चल रही हैं उनको अगर अच्छे से नहीं मैनेज कर पाए तो कोई एक सॉफ्ट टारगेट ढूंढ लीजिए और उसको प्रॉप अप कीजिए, टीवी चैनल्स पे दिखाइए और अपनी डोमेस्टिक या फिर बाकी की जो खामियां हैं इंटरनेशनल एरिना में भी अपने आप को अग्रेसिव दिखाने के लिए चाइनीज प्रेसिडेंट शी जिनपिंग ऐसा करते हुए ये कहना है। The PLA's Western Theatre Command said in a 2017 analysis of the Doklam media strategy that seizing the initiative was key in struggle for public opinion.
Lessons for future, the aim was to make India succumb without a confrontation between the confrontation between the two armies. The approach served lessons for the future struggles. The latest drills were also broadcast on the official broadcasters China Central TV. तो ये सब चीजें चल रही हैं। अब आगे चलते हैं। ये एक एनालिस्ट है मिस्टर जयादेवा रानाडे, जो कि आर्मी में रह चुके हैं और sorry formal former additional secretary cabinet secretariat cabinet secretariat government of India. तो इनका ये कहना है कि China's internal pressures are driving Xi Jinping's toughest stance on border. Toughest stance क्यों लिया जा रहा है? इसीलिए लिया जा रहा है। तो इनका ये कहना है facing the pressure from the trade war with USA and an economy hit by the pandemic, China's leadership appears to be taking a tougher line on issues related to sovereignty from Taiwan to India border. तो इसीलिए ये किया जा रहा है। China is unlikely to change the course and pull back. इस बार लगता नहीं कि चाइना जो है पुल बैक करेगा। क्यों? As doing so would hurt the credibility of the leadership which is already under pressure. अब जब इनसे ये पूछा गया that how unusual is the current situation on the line of actual control given the number and scale of standoffs since last month. The situation is, इनका ये कहना था कि situation is certainly different. क्यों situation certainly different है? Firstly, these have occurred at multiple points along the LAC from Ladakh to Nakula in Sikkim. The activation of a new diplomatic front by Nepal against India is a part of this strategy. तो नेपाल को एक डिप्लोमेटिक टूल के, डिप्लोमेटिक फ्रंट के वे में यूज करता हुआ चाइना, कि पहले ऐसा नहीं किया जाता था कि थर्ड किसी थर्ड कंट्री को इन्वॉल्व किया जाए। पहली बात ईस्टर्न सेक्टर लद्दाख, लेह लद्दाख रीजन में, राइट, पैंगोंग सो लेक के पास। दूसरा उत्तराखंड में नेपाल को जो एक्टिवेट किया गया है। कैसे? नेपाल को यह कहा जा रहा है जो काला पानी रीजन है उसमें India को इन्वॉल्व करो, India को क्रिटिसाइज करो। एंड then खुद से सिक्किम में जो एरिया है वहां पे भी ये डिस्प्यूट को रेकअप किया जा रहा है। तो ये सारी जो चीजें चल रही हैं नाकुला पास के पास और ये सब चीजें लद्दाख से लेकर सिक्किम तक चाइना तीन फ्रंट्स पे India को काउंटर करते हुए। It is a new kind of activity that Chinese have created on our northern borders. Since Xi Jinping has taken over, the nature and the kind of intrusions that we have been seeing have altered. They have become more firm and they appear to have been and they appear to have been premeditated and planned. So all these things are going on. Just one minute, guys. So this is there. Then uh, Galwan Valley, which is one of the main points of confrontation. Galwan Valley जो कि main points है इसमें confrontation का, Uh, confrontation has not witnessed an intrusion for last 15 to 20 years. तो अब ऐसा क्यों है कि इस पॉइंट पे भी इंट्रूजन देखने को मिल रहा है? तो ये सारी चीजें यहाँ पे देखने को मिल रही हैं। Then coming here, why is China opening a new front in Galwan? The construction of Durbuk Shyok Daulat Beg Oldi Road. Durbuk Shyok Daulat Beg Oldi Road को जो India ने कंप्लीट किया है, certainly would have been one of the factors together with the upgrading of our defense logistic infrastructure. These are the points of concern for the Chinese. In addition to that, what has occurred in the recent past is growing Chinese stakes in the region, particularly with the Chinese, uh, China-Pakistan Economic Corridor. After the revocation of Articles 370 and 5A of our Constitution, the Chinese got more apprehensive. तो ये रीजन हो सकते हैं जो India के डोमेस्टिक एरिना में प्ले, प्ले आउट होते हुए दिख रहे हैं कि India ने आर्टिकल 370 को एब्रोगेट कर दिया और, अ, इसीलिए चाइना का जो एक शक है वो ज्यादा बढ़ते हुए यहाँ पे। Of course the Pakistanis would have egged on them, egged them on, which is why Pakistan उनको ये जो है भड़काने का काम कर रहा है कि which is why we have seen the Chinese taking the Kashmir issue to United Nations Security Council on 4 occasions so far. With their close ties with the Pakistanis, they may have decided that they need to safeguard their interests in these areas. So ये सारे पॉइंट्स हम पहले से देखते हुए आ रहे हैं। दरबूक शोक एंड दौलत बेग ओल्डी जो हमने रोड कंस्ट्रक्ट करी है, ये वो रोड का डिपिक्शन है जो कि हमें सीधा चाइनीज बॉर्डर तक ले जाती है। दौलत बेग ओल्डी इस टाउन का नाम है जहां पे ये रोड कल्मिनेट होती है। तो इस वजह से चाइना में एक, एक ये कह सकते हैं कि क्रिटिसिज्म और या फिर ये एप्रीहेंशन जो है उस वजह से चाइना ऐसा करता हुआ। तो ये ज्यादा इसमें नहीं जाएंगे, हमने इसका व्यू पॉइंट एक मेन देख लिया। How do we assess President Xi's position internally after the pandemic? There are two factors that are causing a concern for him. The first is the economic situation as seen through the US-China trade war. US-China trade war is developing as aggravating the as aggravating that unless Mr. Xi is able to tackle the US-China trade war, domestic criticism will continue. Second, the source of the voiced discontent, the intellectuals, the academics and the students, uh, he doesn't think, the expert doesn't think that they are reconciled to the situation. यानी कि जो वॉइस डिसकॉन्टेंट है, इंटेलेक्चुअल्स हैं, एकेडमिक्स हैं, स्टूडेंट्स हैं, वो उन लोगों को लगता नहीं है कि they are reconciled to the situation. उनको रिकनसाइल, उनको सिचुएशन के बारे में पूरा जायजा है भी या नहीं, ये भी एक बड़ी बात है। Neither are those communist party cadres serving or retired who don't want to return to one man rule.
चाइना में जो इंटरनली चल रहा है शी जिनपिंग के अगेंस्ट या शी जिनपिंग को उनकी जनता, चाइना की जनता खुद की कैसे देखती है, ये एक चीज है। A lot depends upon the level of discontent within the Communist Party, particularly its middle and higher echelons, and we don't know how much of that has already been, how much of that has really been sorted out. तो ये सब चीजें हैं। Look at the fact that he has created a new central small group under Guo Shengkun, who is the secretary to the Central Political and Legal Affairs Commission, his right-hand man, to look at the political stability and political situation in China. These things indicate that President Xi Jinping himself knows that there are problems ahead and that his own position is not 100% secure. इसी वजह से ये जो चाइना के इंटरनल चैलेंजेस हैं, they are influencing China's external posture, whether on Taiwan or with India. This tougher line has come about because of the perception domestically that the two centenary goals, as they call it, number one, the China dream and catching up, if not surpassing the, if not surpassing the US by 2049, are slipping out of the grasp of the leadership. लोगों में जो आभास है, perception among Chinese people that the leadership did not have a firm grip of the situation is one of the real key factors why Xi has opted for a much tougher line. The US-China factor is an other. All these things are there. So, so it has happened that with Hong Kong, he has taken a tough line. With Taiwan, he is applying pressure. In the South China Sea, he has started sending PLA Navy warships there. What we are seeing on the borders with India is a part of the similar phenomena. So all these things are there. So that does bring us to the question that can he afford to pull back and face criticism from within China if he is doing this to shore up his credibility? तो ये सब चीजें हैं यहाँ पे। China's claimed territorial waters, United Nations Convention on Law of Sea के तहत अगर ये वियतनाम है तो वियतनाम से 200 नॉटिकल माइल्स का जो एरिया है वो वियतनाम का होना चाहिए। लेकिन चाइना ये कह रहा है कि ये जो रेड लाइन ये आप चलते हुए देख रहे हो, ये रेड लाइन के अंदर इसको 9 डैश लाइन बोला जाता है। 9 डैश के लाइन का एरिया चाइना ये कह रहा है कि ये हमारा एरिया है। और साउथ चाइना सी में Paracel islands, Spratly islands and then Scarborough islands, Scarborough islands ये चाइना क्लेम करता है। तो ये सारी चीजें हैं यहाँ पे जिसकी वजह से डिस्प्यूट चल रहा है। फिलीपींस को दबा दिया गया है, पहले फिलीपींस इनके खिलाफ आवाज उठा रहा था, अब फिलीपींस के ऊपर प्रेशर डाला गया है कि नहीं, फिलीपींस ये कह रहा है कि ठीक है, जो है ठीक है, जितने आइलैंड आपको हमें देने हैं, चाइना को ये बोल दिया गया है आप दे दो। फिलीपींस रिलेंट करते हुए। वियतनाम है जो अपनी पोजीशन पे रिजिड है, रिजिड है और India को प्रॉप अप कर रहा है कि India वियतनाम की बात रखने में यहाँ पे वियतनाम का साथ दे। और बाकी की कंट्रीज में भी, मलेशिया एटसेट्रा में भी चाइना दबाव डालते हुए कि ये आइलैंड जो मलेशिया क्लेम करता है, ब्रूनी जो क्लेम करता है, ब्रूनी के आइलैंड्स पे भी चाइना कब्जा जमा रहा है, क्योंकि ये सारे आइलैंड जो इस रेड लाइन के अंडर आते हैं वो चाइना क्लेम कर रहा है। तो United Nations Convention on Law of Sea के तहत 200 नॉटिकल माइल में ये एरिया नहीं आता। चाइना से अगर हम सीधा नापें, मेजर करें तो 200 नॉटिकल माइल्स के अंडर ये एरिया नहीं आता है, लेकिन कहीं कहीं पे क्लेम्स ओवरलैपिंग भी हैं। 200 नॉटिकल माइल्स में कुछ आइलैंड्स ऐसे हैं, कुछ एरिया ऐसा है इस ओशन का, साउथ चाइना सी का, जो कि चाइना को बिलोंग करना चाहिए और साथ साथ जो कि फिलीपींस को भी होना, फिलीपींस का भी होना चाहिए। तो अब ये कैसे इंटरप्रेट किया जाएगा, ये भी एक बड़ी समस्या है कंट्रीज के सामने। अब आते हैं सोशल इश्यूज पे, डोमेस्टिक पॉलिटिकल इश्यूज पे। Chhattisgarh completes 37% yearly target under MNREGA in 2 months. April और मई के मंथ में छत्तीसगढ़ ने 37% जो पैसा दिया गया था छत्तीसगढ़ को, पूरे साल के लिए जो पैसा दिया गया था उसमें से 37% of the yearly target within 2 months has been spent, the highest for any state in the period. Union Rural Development Ministry had set for the state a target to create 288 lakh projected person days, 288 लोगों को पर्सन डेज, 288 लोग lakh person days in April and May under the MNREGA, of which it has generated 503.37 lakh person days, 175% more than the target. As a result, it has been able to cover 37% of the financial year's target of creating 1350 lakh person days. The scheme has helped pump money into the rural economy during the lockdown. Agricultural activity will be least affected by the COVID-19 pandemic as there is no issue of plants shutting or unavailability of the labor, and the MNREGA component will put money straight in the hands of the households. As urban business centers closed during the lockdown, more number of people returned to villages needing some kind of work. So the government was able to be there for them when they needed us. Second to Maharashtra. So far, the state has provided 100 days of employment to 1996 families. Maharashtra uh, से कंपैरिजन अगर हम करें छत्तीसगढ़ का, तो छत्तीसगढ़ इसमें भी आगे चलते हुए, ये सिर्फ एक फैक्चुअल न्यूज है। As the Chhattisgarh has allowed more than one member of a family to work on a job card. MNREGA जो है 100 लोगों के लिए ये रोजगार देती है। मनरेगा सिर्फ रोजगार जो दे रही है 100 लोगों के लिए दे रही है, 100 डेज पर फैमिली, राइट, पर फैमिली है। लेकिन छत्तीसगढ़ ने क्या किया है? छत्तीसगढ़ ने 100 से ज्यादा लोगों के लिए, मतलब 100 से ज्यादा दिन एक फैमिली के लिए अलाउ कर दिए, चाहे हस्बैंड काम करें या फैमिली का, चाहे पूरी फैमिली हस्बैंड और वाइफ दोनों काम करें, 100 दिन से ज्यादा किसी फैमिली को मनरेगा के रूल्स के तहत नहीं दिया जाना चाहिए। लेकिन स्टेट ऑफ छत्तीसगढ़ ओवर अचीव क्यों कर पा रही है? State of Chhattisgarh over achieve इसलिए कर पा रही है because of the reason that it has allowed more than one member of a family to work on a job card. तो Prelims के लिए आप ये पॉइंट को नोट कर लेना कि छत्तीसगढ़ या फिर मनरेगा की जो गाइडलाइंस हैं, मनरेगा की गाइडलाइंस के, के हिसाब से पर पर्सन पर फैमिली पर फैमिली 100 डेज से ज्यादा का रोजगार नहीं देना चाहिए, नहीं अलाउड है। Even while the pandemic was picking up, the government allowed the work to continue with the rider of physical distancing. The scheme's biggest drawback is delayed payments, which pushes workers away. The government made sure money reaches them as soon as possible. अब फंड ट्रांसफर ऑर्डर क्या होता है? Fund transfer order Ministry of Rural Development, Union Ministry of Rural Development in charge है, एडमिनिस्ट्रेटिव मिनिस्ट्री है मनरेगा के लिए। जब कोई स्टेट मस्टर रोल्स की डिटेल्स भेजती है, स्टेट की तरफ से ये जाते हैं रिक्वेस्ट कि हमें पैसे भेजिए, और जब फिर फंड ट्रांसफर ऑर्डर इशू होता है Union Ministry of Rural Development की तरफ से, तभी स्टेट के पास पैसे आते हैं और तभी स्टेट मनरेगा वर्कर्स को पैसे दे पाती है। लेकिन यहाँ पे फंड ट्रांसफर्स जो ऑर्डर्स हैं वो देरी से जनरेट हो रहे हैं, वो पूरी तरह से जल्दी से टाइम से जनरेट नहीं किए जा पा रहे। तो workers took the MNREGA opportunities along with collecting minor forest produce like tendu leaves and mahua during the early collection drives. तो ये फैक्चुअल न्यूज था, इसमें हम ज्यादा नहीं जाएंगे। The government can give them, अब कुछ कुछ सजेशंस भी हैं यहाँ पे। Government can give them more, give them some skill upgradation opportunities. The government can give them some skill upgradation opportunities. The governments are, the government are considering if workers can be tagged with say horticulture, vegetable growing, sericulture, poultry and dairy sectors. During the monsoon, workers either sow their own fields or those of others before seeking work elsewhere. The government are looking what can be done at home. तो ये सब चीजें हैं। And then the government will get a better picture in the couple of weeks. We are taking down their details, noting their noting down their skills to link them with the available opportunities. इसमें ज्यादा कुछ है नहीं। और ये आपको पता होना चाहिए कि मनरेगा का जो बजट था वो 60,000 करोड़ था, 61,000 करोड़, अब उसे 40,000 करोड़ रुपए लॉकडाउन के चलते, पैंडेमिक के चलते, कोविड नाइनटीन के चलते इंक्रीज कर दिया गया है। तो this is another thing. Then let me just have a look at your doubts here.
मोहित, आपको मैं पहले से बताते हुए आ रहा था, आपके जो डाउट्स हैं, Unacademy increase the fee without any notice, तो ये ऐसा नहीं है कि नोटिस नहीं था, मैं आपको ये बोलते हुए आ रहा था कि फर्स्ट जून के बाद फर्स्ट वीक में टेंथ ऑफ जून से पहले पहले फीस जो है बढ़ सकती है, तो आपको ये बताया गया था पहले, आप ये नहीं कह सकते। इकोनॉमी कोर्स स्टार्ट होने जा रहा है फर्स्ट सेकेंड वीक ऑफ जून में, यानी कि इसी हफ्ते में स्टार्ट हो जाएगा कभी ना कभी, रेस्ट एश्योर्ड अबाउट दैट। और जो लोग वेट कर रहे हो इकोनॉमी के कोर्स की, वो लोगों को भी मैं बता दूं, अब इससे पहले फिर बाद में मत कहना, ये जो टेन परसेंट डिस्काउंट है जो आप Jatin Y T seventy one use करके लेते हो वो भी वेव ऑफ हो सकता है, तो इससे पहले कि वो वेव ऑफ हो जाए बिना किसी नोटिस के तो आपको प्रॉब्लम आएगी। इसके अलावा और कोई इशू आपका नहीं है। किसी को कोई डाउट है तो पूछ सकते हो। I will have a look at your comments again after five minutes. तो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो स्कीम का बजट इंक्रीज किया गया था, ये हमें पता होना चाहिए। Union ministry of rural development इसको इंप्लीमेंट करती है। fifteen days of the work being demanded, within fifteen days of the work being demanded, work has to be provided. अगर वर्क नहीं प्रोवाइड होता तो अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस सरकार को, राज्य सरकार को देना पड़ेगा। तो ये एक चीज है। अब क्रिटिसिज्म क्या हो रहा है कि लोग काम मांग रहे हैं, लेकिन कोविड नाइनटीन के चलते जब लॉकडाउन चल रहा था तो कौन आएगा सामने, काम मांगा जा रहा है, वर्क डिमांड किया जा रहा है, इसका पता कैसे लगेगा। इसीलिए कहा जा रहा है कि वर्कर्स को उन दो महीने की वेजेस दी जाएं जो जब वो काम करना चाहते थे वो अवेलेबल थे, लेकिन मनरेगा में कोई कोई फंक्शनरीज जो मनरेगा को इंप्लीमेंट करने वाले फंक्शनरीज हैं वो अवेलेबल नहीं थे, इस वजह से तो ये सब चीजें चल रही हैं यहाँ पे। Then coming here, livelihood collapse. The number of families engaged for work under MNREGA has dropped from about 1.6 crore in March to only 1.9 lakh families in April. Tamil Nadu was hit the most with the count dropping from around 22 lakh in March to just 179 families in April. तो ये सब चीजें हैं। और क्रिटिसिज्म क्या है मनरेगा का, एक और पॉइंट ये है कि फंड ट्रांसफर ऑर्डर्स देरी से इशू किए जाते हैं, एफटीओज देर से जो है रिलीज किए जा रहे हैं। Ministry of rural development time से पैसा रिलीज नहीं करती, इस वजह से it is a it is a you know tactic to wean the workers away from MNREGA related work. तो एग्जिस्टिंग कंसर्न्स क्या है, the wage rates under this employment programme are abysmally low. और इसी के साथ साथ ये पीडीएफ आप W W W dot Jatin Verma dot O R G से डाउनलोड कर सकते हो और uh, सारी चीजें आपको उसमें मिल जाएंगी पीडीएफ में। ये जो लिखा हुआ है सारा कुछ, जरूरी नहीं है कि आपको इसमें पढ़ने की जरूरत है, राइट।
Person days का मतलब होता है, निशांत आपने पूछा है पर्सन डेज, यानी कि अगर एक पर्सन दस दिन के लिए काम करता है, दस दिन के लिए अगर एक पर्सन काम करता है तो वो टेन परसेंट डेज हो गए, राइट, टेन परसेंट डेज। अगर एक पर्सन, दस परसेंट दस दिन के लिए काम करते हैं तो हंड्रेड वर्कर डेज हो गए, हंड्रेड परसेंट डेज हो गए, राइट। तो कुछ इस तरह से अगर एक पर्सन सौ दिन के लिए काम कर रहा है तो वो हंड्रेड परसेंट डेज है, लेकिन अगर सौ लोग सौ दिन के लिए काम कर रहे हैं तो वो टेन थाउजेंड परसेंट डेज हो गए। Is this clear now? Then coming here, yes, no other doubts, तो आगे चलते हैं guys, because today I am not keeping a tab on your comments. So ये सब चीजें हैं। NREGA work belongs to the most vulnerable sections of society. The urgent need now is to release all the money pending. तो F T Os, fund transfer orders को time bound manner में release किया जाना ये जरूरी है। As thousands of migrant workers return to their native villages, many more will need work under NREGA over the next year. अब आपके लिए क्वेश्चन ये है, क्रिटिकली एनालाइज, मनरेगा को इंप्लीमेंट होते हुए काफी साल हो गए, अब critically analyse the functioning of MNREGA, what more needs to be done to improve and help the benefits of the scheme reach the deserving people. क्या क्या किया जाए, एक छोटे से क्वेश्चंस मैं पूछ रहा हूं उसके अराउंड। मनरेगा में क्या पोर्टेबिलिटी है, क्या मनरेगा पोर्टेबल है across different states of India? अगर कोई पंजाब का नागरिक बिहार में जाके काम मांगता है या बिहार का नागरिक पंजाब में जाके काम मांगता है तो क्या उसे मिल सकता है या नहीं, ये आपको बताना है। Then in the in short, workers' dependence on NREGA for survival and coping with immediate stress will increase manifold in the country. Given this, the number of days of work per rural household should not be limited to hundred days per year. इसको हंड्रेड डेज से और इंक्रीज किया जाना चाहिए। जो मैंने आपको क्वेश्चन दिया, somebody please type and write this question here for others. तो ये सब चीजें हैं, राइट। Then मनरेगा में वेजेस कम है। पास्ट में 2019 के लास्ट में मनरेगा वेजेस को consumer price index for agricultural labourers से लिंक किया गया था। आज ज्यादा News Articles नहीं है वैसे। India solar ferry sails into global contest, into global contest. Aditya representing Asia in Gustave in Gustave Trove awards event is from Kerala. Aditya जो एशिया को रिप्रेजेंट कर रही है इन गुस्तावे ट्रोव अवार्ड्स, तो ये India का ये सब चीजें हैं। India first solar power ferry Aditya which became an icon on the Vaikom uh, Desthavan uh, Thavankadavu route in Kerala is among 12 such ferries that have been shortlisted for Gustave Trouvé Award. It is the sole entrant from Asia. There are three awards in this, uh, G, uh, Gustave Trouvé Awards में कौन-कौन से awards रहते हैं? Electric boats up to 8 meter in length, electric boats more than 8 meter long, and electric ferry boats, passenger boats in the, the category in which Aditya is in the fray. तो यानी कि इलेक्ट्रिक फेरी बोट्स में जो है जिसमें कि पैसेंजर रहते हैं उसमें हमारा जो केरला का जो आदित्य है वो रिप्रेजेंट कर रहा है। This, uh, Guzi's electric boat awards, Guzi's Electric Boat Awards were instituted in the memory of Gustave Trouvé, a French electrical engineer and a pioneer in the electric cars and boats. Trouvé was a prof- prolific inventor with over 70 patents. Back in 1881, he developed a 5 meter long prototype electric boat. तो इन्होंने इलेक्ट्रिक प्रोटोटाइप बोट को इन्वेंट किया। इसी, इन्हीं के अराउंड जो है ये अवार्ड रखा गया है गुस्टावे ट्रोव अवार्ड। तो इसमें पार्टिसिपेट करता हुआ India से केरला इस थर्ड कैटेगरी में, ये याद रख लोगे। ये संडे के Important News Articles हैं क्योंकि मैं संडे को Daily News Analysis नहीं करता हूं, और Daily News Analysis से जुड़े सभी अलर्ट्स को पाने के लिए आप at the rate Telegram channel है at the rate Jatin Verma 71, ये आप ज्वाइन कर सकते हैं। Clear? Somebody please share the link of the Telegram channel so that, uh, users are able to, the new people are able to access this. How many of you are new today in today's class? Simply write new. Then operated by Kerala State Water Transport Department, the vessel was built by Navelt Solar and Electric Boats Kochi. Both by the success of the ferry and its rock bottom operating cost, the department is expected to roll out more such vessels in the future. As a public transport solar electric ferry, it has proven its performance in its third year, transporting 11 lakh passengers. All these things are there. Then, uh, it's, uh, it's unusual for a high technology product to have such a low break-even period. तो ये एक चीज़ है जो है इसके क्रिटिसिज्म, क्रिटिसिज्म क्या कहें, इसके रास्ते में जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं, राइट। तो financial viability of the zero pollution vessel is such that KSWTD, जो इनका डिपार्टमेंट है केरला स्टेट का, said that it saved rupees 75 lakhs, uh, since its launch in 2017. तो ये सब चीजें हैं यहाँ पे। Amid pandemic, Padma Awards portal goes live. तो जैसे मैंने कल का ये न्यूज आर्टिकल है हमारा, it has been thrown open for nominations by any individual in a pre-agreed format. तो कोविड नाइनटीन के होने के बावजूद पद्मा पोर्टल जो है नॉमिनेशंस आप इसमें खुद से भेज सकते हैं। The portal has been thrown open. While the portal went live on May 1, letters inviting nominations have gone out as per the convention to past Bharat Ratna and Padma Vibhushan, uh, winners and eminent citizens for various fields.
While the letters invite nominations from them, all those have to be dogged online, online before the portal closes on September 15. यानी कि अब जनता से पद्म अवार्ड की नॉमिनेशंस, पद्म, पद्म भूषण और ये सब जो पद्म विभूषण अवार्ड्स देने की जो सेरेमनी है वो जब अगली बार होगी उससे पहले पहले सरकार जो है लोगों से नॉमिनेशंस मांग रही है। पहले क्या होता था कि गवर्नमेंट हैंड पिक करती थी कि इनको ये अवार्ड दिया जाएगा और वो हो गए आपके पद्म अवार्डी। लेकिन अब क्या किया जा रहा है, अब ऐसा नहीं है। अब ये किया जा रहा है कि आपको नॉमिनेशन, खुद लोग भेजेंगे और उसमें से सरकार चुनेगी, right. An 800 word description of why the nominee deserves the award is asked for. तो आप मेरा नाम लिख के भेज सकते हो, उसमें बिल्कुल कोई इसमें झिझक, कोई हिचकिचाहट नहीं होनी चाहिए। तो आप लोग जो डेली सुन रहे हो, जितनी ज्यादा नॉमिनेशन होगी उतना ज्यादा अच्छा हो सकता है ना। तो this is there. Then coming here, Padma awards, Padmashri, Padma Bhushan and Padma Vibhushan. तो ये अवार्ड दिया जाता है, सिविलियन अवार्ड्स आर्टिकल 18 में अलाउड हैं, right. Article 18 of the constitution. A certain weight, weightage is given to the nominations for public service and for women, those belonging to weaker sections, the scheduled caste and scheduled tribes and people with disabilities. While the online nomination process has been in place for past few years, one of the first decisions taken by NDA government this time around was around it was expected that the pandemic may delay the matters. Since it is an online process, it could be launched on time. The government was expecting many nominations from among those who performed public service during the pandemic in terms of helping migrants and running community kitchen and supplying personal protection kit to kits to the medical and law enforcement personnel. तो ये सब चीजें हैं यहाँ पे। Padma awards, uh, they are announced annually on the eve of Republic Day. तो 15 सितंबर को ये पोर्टल क्लोज हो जाएगा। Instituted in the year 1954, it is one of the highest civilian honors of India. ये ठीक है, आप पढ़ लोगे इसको खुद से। PDF you can download from t.me, Telegram channel है t.me Jatin Verma 71, at the rate Jatin Verma 71। ये चैनल जो है मेन चैनल है हमारा, इस पे आपको सब कुछ मिल जाएगा, जो भी पीडीएफ या जो भी एक्टिविटीज रहती हैं। तो this is there. Then yes, you have to write answers to that question, answer to that particular question, how much of this course or class function. So this is there. आगे चलते हैं guys. Uh, this is there. The awards are conferred on the recommendations made by Padma Award Committees, which is constituted by the Prime Minister every year. The awards are presented by the President of India, usually in the month of March or April. So the total number of awards to be given in a year Should not be more than 120. Details to be noted down. In 2020, the president has approved conferment of 141 Padma Awards, including 4 duo cases. In a duo case, the award is counted as 1. तो यानी कि टोटल 137 अवार्ड्स दिए गए। 141 में अगर हम देखें कि 4 डुओ केसेस इन्वॉल्व थे। टोटल कैप कितना है? मोर देन 120 नहीं होने चाहिए ये। The list comprises of 7 Padma Vibhushan, 16 Padma Bhushan and 118 Padma Shri awards. Bharat Ratna is the highest civilian award of the country. It is awarded in the recognition of exceptional service. The recommendations of the for the Bharat Ratna are made by the Prime Minister to the President of India. आप देखोगे कि पद्म अवार्ड्स के लिए कमेटी कॉन्स्टिट्यूट करी जाती है, but recommendations for the Bharat Ratna are made by the Prime Minister to the President of India. The number of Bharat Ratna awards is restricted to a maximum of 3 in a particular year, ताकि इसकी वैल्यू डाइल्यूट ना हो जाए। अब बात करते हैं कांग्रेस के एक प्रतिनिधि, कांग्रेस के जो लीडर हैं और इस टाइम पे राजस्थान के चीफ मिनिस्टर हैं मिस्टर अशोक गहलोत। इनका ये कहना है centre must help states put economies back on track. You have been claiming that Rajasthan is a model state in the distribution of ration card. तो काफी अच्छे इनिशिएटिव इन्होंने लिए हैं। इनका ये कहना है कि Rajasthan government has set an example in helping out the poor and needy during the COVID nineteen pandemic. The rupees 20 lakh crore economic package announced by the union government has not provided any direct assistance to the states. The states, the governments have been claiming that Rajasthan is a model state in the distribution of ration and other materials to the poor. Then, has the assistance reached the people not covered in the food security scheme? How much has the state government spent on it? The Rajasthan government has, an, has set an example of helping out the poor and needy during the COVID-19 pandemic. Looking at the livelihood problems of the deprived sections of society, over 78 lakh people have been paid social security pension for 3 months amounting to rupees 2100 crores. तो ये सारे अच्छे स्टेप्स लिए हैं राजस्थान ने। तो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के अंडर जिन 34 लाख लोगों को, 34 lakh people who were not getting wheat under NFSA have been provided 10 kg of food grains each for the 3 months. This has been procured by the state of Rajasthan. FCI से राशन खरीदा गया, राजस्थान ने ये राशन खरीदा और इन 34 लाख लोग जो राजस्थान के इसमें कवर्ड नहीं थे उन तक राशन पहुंचाया गया। तो ये अपने आप एक अच्छी चीज है। Then So coming here, uh, the state government has utilized all the resources at its disposal to contain the spread. अब ये कहा जा रहा है कि सेंट्रल गवर्नमेंट को स्टेट गवर्नमेंट्स की मदद करनी चाहिए। What are the difficulties the state government has faced in fighting the pandemic, ये हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, राइट right, यहाँ पे ये कहना है मिस्टर अशोक गहलोत का, the central government needs to hand hold the states until their economies are back on the track. As for his suggestion, the minimum support price ceiling enhancement, अभी recently minimum support price increase किया गया जून के फर्स्ट वीक में, तो उसको ध्यान में रखा जाना चाहिए। Hand hold the states until their economies are back on track. More than 90% of the package is in the form of loan to industries and businesses and not as grants. तो ग्रांट्स देने की ज्यादा जरूरत है। तो 20 लाख करोड़ के पैकेज को क्रिटिसाइज ही किया जा रहा है ले दे के यहाँ पे। तो हम थोड़ा सा आगे चलेंगे, ज्यादा इसमें हमारे लिए नीड का नहीं है काम आज। Brazil could quit WHO warns Bolsonaro. तो ब्राजील को, ब्राजील ये धमकी दे रहा है WHO को over its ideological bias. As his counterpart Donald Trump said, US economy was recovering from the COVID-19 pandemic while Europe slowly op- reopens its borders. From Africa to Europe to Asia, governments are focused on reviving economies ravaged by weeks of restrictions to contain the virus that has killed almost 4 lakh people worldwide. तो ऐसे टाइम पे अब ये कहना है इनका कि Brazilian president has threatened to pull out of World Health Organization over ideological bias. तो यूरोपियन कंट्रीज की बात की गई है इस आर्टिकल में। Brazilian president said either the WHO works without ideological bias और we leave too. Dubbed the tropical Trump, Brazil president said Brazilian president has uh, uh, followed the US president in his handling of the pandemic. Tropical Trump क्यों कहा जा रहा है? ब्राजीलियन प्रेसिडेंट जो है बोल्सोनारो, उनको ये कहा जा रहा है कि ट्रॉपिकल ट्रंप है, यानी कि ट्रॉपिकल जो कंट्रीज हैं उनमें डोनाल्ड ट्रंप का काम करते हुए Brazilian president Bolsonaro, downplaying its severity, attacking stay at home measures and touting the purported effects of hydroxychloroquine against COVID-19. WHO had suspended the trials of hydroxychloroquine after major studies raised concerns about its safety and effectiveness. Aching US president who even took the drug himself as a preventive measure. तो WHO ने हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन, मतलब जिन बिंदुओं पे, जिन पॉइंट्स पे WHO का क्रिटिसिज्म डोनाल्ड ट्रंप ने किया था, उन्हीं पॉइंट्स को बेस बना के बोल्सोनारो जो ब्राजीलियन प्रेसिडेंट हैं, जो कि डोमेस्टिकली इतने अच्छे नहीं माने जाते, अपने कामकाज उनका डोमेस्टिकली अच्छा नहीं है, तो अब वो WHO की तरफ निशाना साधते हुए ये कहा जा रहा है कि हम WHO छोड़ देंगे, नहीं तो आप अपना आइडियोलॉजिकल बायस छोड़ दें।
तो they could no, no longer vouch for their data because the firm that supplied it refused to be audited. तो हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन को WHO ने रिजेक्ट किया है, उस चीज का भी क्रिटिसिज्म हो रहा है कि जिस फर्म पे रिलाई करके WHO ने इसको क्रिटिसाइज किया था वो फर्म को भी, वो फर्म अपने आप को ऑडिट के लिए रेंडर नहीं कर रही है, अवेलेबल नहीं करवा रही है, तो इसीलिए WHO का ये भी क्रिटिसिज्म करते हुए। A new study said that hydroxychloroquine showed no beneficial effect. Hydroxychloroquine ने कोई beneficial effect in treating COVID-19 नहीं दिखाया। WHO also changed its advice on the face masks, saying that in the light of evolving evidence, they should be worn in places where the virus is widespread and physical distancing is difficult. तो ये सब चीजें चल रही हैं। As its early peak, the pandemic forced half of the humanity into some form of lockdown and risked tipping the economies into the deepest recession. तो ये सब चीजें चल रही हैं। WHO's involvement in India, India became a party to WHO consultation, uh, WHO Constitution on 12th of January 1948, and the first session of the WHO Regional Committee for Southeast Asia was held on 4th to 5th October 1948 in India. The WHO India Country Cooperation Strategy 2019 to 23 has been developed jointly by the Minister of Health and Family Welfare and the WHO India Country Office. तो ये सब चीजें हैं। अब WHO का एग्जीक्यूटिव, WHO की जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल है उसका चेयर बनने जा रहा है India for next 3 years till 2023। तो 2022-2023 ये India के लिए एक इंपॉर्टेंट टाइम रहेगा, जबकि India कोविड नाइनटीन के बैकड्रॉप में कोविड नाइनटीन को ध्यान में रखते हुए क्या चेंज लेके आएगा हेल्थ गवर्नेंस सिस्टम में वर्ल्ड के, और खासकर India के अपना वर्ल्ड, India का जो अपना हेल्थ केयर सिस्टम है उसमें भी कुछ सुधार की जरूरत है because of over reliance on the private sector hospitals, private sector health care providers. तो ये सब चीजें हैं। तो this is there. So this is there. India contributes 1% of the member states donations. The US contributes almost fifty, 15% of the WHO's total funding, और WHO की फंडिंग यूएसए ने कट कर दी है, पूरी तरह से बंद कर दिया, राइट। ये सब चीजें चल रही हैं। Then coming here, bank loans contract again as businesses remain moribund. तो फॉर फोर्टनाइट एंडिंग मई 22, जो मई 22 से जो पिछले 14 दिन हैं टोटल मई 22 तक, उसमें जो टोटल पैसे बैंक्स ने दिए वो पिछले साल के मुकाबले, पिछले साल के इसी फोर्टनाइट के मुकाबले कम है। यानी कि जो मेन आधार है, जो मेन बेस है गवर्नमेंट के लॉकडाउन से बाहर निकलने का, क्या क्या है वो बेस? लोन्स। अब वो बैंक्स आगे लोन देने में अपनी विलिंगनेस नहीं दिखाते हुए यहाँ पे banks expect, bankers expect credit demand to pick up in the coming days as more borrowers avail themselves of centre's full credit guarantee scheme through which rupees 3 lakh crore will be extended mainly to micro, small and medium enterprises. तो loan demand remained weak despite RBI's reducing interest rate. RBI ने रेपो रेट को रिड्यूस भी किया। Repo rate is the rate at which RBI lends money to the banks. उस रेट को कम करने के बाद भी bank credit contracted by around 28,500 crore rupees for fortnight ending May 22. The data showed deposits also shrank by rupees 19,843 crore after increasing by a massive rupees 1.27 lakh crore in the previous fortnight. So business activity failed to pick up even as the country has started to gradually exit from the lockdown, as was evident from bank loans contracting for the fourth straight week. Bank credit contracted by this much amount. तो ये एक बुरी खबर है। अब आगे चलते हुए हमें ये देखना होगा कि अगर बैंक लोन्स भी लोग नहीं लेंगे तो ये एक प्रॉब्लम हो सकती है कि इकोनॉमी को सरकार कैसे रिवाइव करेगी। Then loan demand remained weak despite the RBI reducing interest rates sharply since the lockdown was imposed. तो अब आगे चलते हैं गाइज एडिटोरियल्स की तरफ। हमारा टाइम भी हो रहा है एडिटोरियल्स का। Editorial analysis is done on YouTube channel Jatin Verma's IAS Academy. तो जो लोग एडिटोरियल्स के लिए वेट कर रहे हैं, आज एडिटोरियल्स में हमारा काफी अच्छा कंटेंट है, एक बार इसे डील कर लें फटाफट से। रिमेनिंग आर्टिकल्स को फटाफट से देखते हुए चलते हैं। Social distancing is going to be the new norm. This will boost the demand for passenger cars, especially in the second half of financial year 21. We have to be patient and prudent till the normalcy is restored. तो ये एक झटका है। Means of mass rapid transport system जैसे मेट्रो ट्रेवल है या पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो बसेस हैं, लोग उनमें ट्रैवल नहीं करेंगे, राइट। और सुंदरम फाइनेंस जो एमडी हैं सुंदरम फाइनेंस के मैनेजिंग डायरेक्टर, उनका ये कहना है bumper harvest is going to be a positive for agriculture and The impact of COVID-19 can be felt in all sectors and financial services is no exception. How is Sundaram Finance Limited handling the situation? तो एक इंडस्ट्रियलिस्ट का आर्टिकल है, इस पे हमें ज्यादा जाने की जरूरत नहीं है। जैसा मैंने बोला कि editorial एनालिसिस अभी एक यूट्यूब चैनल है जो मेरा यूट्यूब चैनल है Jatin Verma IAS Academy, उस पे हम एनालिसिस देखने जा रहे हैं। ये थे आज के और संडे के हमारे News Articles.
Prevalence of diabetes among women high in southern India. तो ये भी एक और अवेयरनेस के लिए न्यूज है, prevalence of diabetes. Researchers have identified a bunch of districts in India that have the maximum prevalence for diabetes among women. The burden is higher in the southern and the eastern parts of the country and lowest in central India. Researchers show, shows the data from researchers ने जो इसके लिए इस कंक्लूजन पे अराइव करने के लिए कि प्रेवलेंस रेट ऑफ डायबिटीज जो है ज्यादा है साउथ में, वो उसके लिए कौन सा डेटा यूज किया है? नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 4 का। ये डेटा सबसे ज्यादा लेटेस्ट डेटा है, इसके अलावा हमें ज्यादा जाने की जरूरत नहीं है। ये देखेंगे कि क्या रीजंस हैं कि डायबिटीज ज्यादा है। Prevalence of diabetes among women in their late reproductive ages is highest among those with 2 or fewer children ever born who are educated belonging to the economically prosperous households, यानी कि सेडेंटरी लिविंग स्टाइल। जो लोग गरीब हैं उनको डायबिटीज नहीं होती, ये अमीरों की डिजीज है। क्यों? क्योंकि जो लोग बैठे रहते हैं, कंप्यूटर पे काम करना है, ये सब। Hence enjoying the changing lifestyle increased access to high energy refined and processed food and development. Previous studies जो डायबिटीज, इंसिडेंस ऑफ डायबिटीज पे जो पहले की स्टडीज आई हैं, उन्होंने मिक्स्ड रिजल्ट्स थ्रो किए हैं। In some finding greater evidence of disease in women in North India and other reporting men in South India as more susceptible. तो ये सब चीजें हैं। Mortality and women, study focused on this study focused on women who were approaching menopause, which was also a period when the risk of obesity, hypertension rose as well as complications from late pregnancy. It also provided a greater perspective on why mortality from diabetes is higher among women. तो ये सब चीजें हैं। World Diabetes Day, World Health Organization has launched an initiative to expand access to affordable insulin on the occasion of World Diabetes Day. Theme for World Diabetes Day was family and diabetes. ये आप नोट कर लेना। 14th November marks the birthday of birthday of Sir Frederick Banting, who co-discovered insulin along with Charles Best in 1922. तो ये सारे पॉइंट्स हैं, द की पॉइंट्स etc. अब चलते हैं टाइप 1, टाइप 2 और poaching double during the lockdown says wildlife trade monitoring group. Wildlife trade जो ट्रैफिक है, ट्रैफिक ये वाइल्ड लाइफ ट्रेड को मॉनिटर करता है। इनका ये कहना है कि पोचिंग के जो इंसिडेंट्स हैं वो डबल हुए हैं। तो ये भी एक अवेयरनेस के लिए न्यूज़ अच्छा है। इसको जब हम केरला के न्यूज़, केरला में जो हुआ एलिफेंट के साथ में, उसको इन दोनों को मिला के साथ में स्टडी करें तो एक इंटीग्रेटेड व्यू इसका देख सकते हैं। तो this is there, then coming here, इसमें कुछ ज्यादा है नहीं। ट्रैफिक है क्या? The wildlife trade monitoring network is a leading NGO. TRAFFIC is an NGO working on the wildlife trade in the context of both biodiversity conservation and sustainable development.
तो अब शुरू करते हैं गाइस editorial analysis अब से कुछ ही देर में। एंड जैसा मैंने बताया कि Unacademy कुछ लोगों को प्रॉब्लम अब आ रही है कि फीस जो इंक्रीज कर दिया गया है। Guys don't go for the fee. जो लोग मेरे को, मेरा ये मानना है, जो लोग अभी भी सिंसियर हैं, दो साल की नहीं तो आप वन वन ईयर की सब्सक्रिप्शन अभी भी परचेज कर सकते हैं। और अभी कुछ दिनों तक ये Jatin Y T seventy one जो डिस्काउंट है, रेफरल कोड लगा के आपको जो मिल रहा है, ये भी थोड़े दिन के लिए। मैंने पहले भी बताया था कि आप लोग जो ज्वाइन करना चाहते हैं Unacademy, तो लॉकडाउन तक डिस्काउंट दिया जा रहा था। अभी जो है फी इंक्रीज की गई है, टू इयर्स के लिए सबसे ज़्यादा इंक्रीज की गई है फीस। तो आप ज्वाइन कर सकते हैं Unacademy. मेरे कोर्सेज जैसे कि गवर्नेंस का कोर्स है, ये जो इतने सारे कोर्सेज आप देख रहे हो उनको ध्यान में रखते हुए, और आने वाला जो कोर्स है इंडियन इकोनॉमी का, इसको ध्यान में रखते हुए अगर आप अभी भी ज्वाइन करना चाहते हैं, वन ईयर की फी ऑलमोस्ट सेम ही है, फोर्टी थाउजेंड के अराउंड फीस है, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। और ये सारे courses one by one year after year लाए जाएंगे। तो you can consider joining joining Unacademy for my courses alone, even if not for others. If you think that Unacademy join करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, अभी भी आपकी फिंगर्स क्रॉस्ड हैं और डिलेमा में हो, इससे पहले कि और फीस बढ़ाई जाए या कुछ ऐसा रहे, तो जैसे ही आप Jatin Y T seventy one code apply करेंगे आपको टेन परसेंट डिस्काउंट इस पे मिल जाएगा। मेंस आंसर राइटिंग का कोर्स, डेली मेंस, फटाफट से एडिटोरियल्स को डील करना और उन एडिटोरियल्स को समझना और उनसे पॉइंट्स एक्सट्रैक्ट करना, इसके लिए भी एक कोर्स स्टार्ट किया गया है जिसमें कि हम मेंस के आंसर राइटिंग पे, क्वेश्चन आंसर्स पे फोकस कर रहे हैं। तो आप ये भी ज्वाइन कर सकते हैं, Unacademy पे ये कोर्स है। फर्स्ट ऑफ जून से ये सभी कोर्सेज स्टार्ट हुए हैं। इंडियन Polity, जिन लोगों का इंडियन Polity वीक है, आर्टिकल 142 क्या है, 280 क्या है, फाइनेंस कमीशन कैसे काम करता है, वो सब भी मेरे इस Polity कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। रिकॉर्डेड क्लासेस और लाइव सेशन दोनों आप लोगों को अवेलेबल रहेगा जो लोग ज्वाइन करते हैं Unacademy. एंड मेरे ही नहीं बाकी एजुकेटर्स के भी कोर्सेज आपको वहां पे अवेलेबल रहेंगे। तो स्टार्ट करते हैं गाइस editorial analysis आपसे कुछ ही देर में। ये सारे News Articles हमने संडे के भी देख लिए। संडे को मैं न्यूज एनालिसिस नहीं करता हूं और मंडे को हमारा जो है मंडे इसको क्योंकि बिजनेस पेज नहीं आता तो मंडे की News Articles हमारी थोड़ी कम रहती हैं, तो इसीलिए ये था आज का full the Hindu daily news analysis with me Jatin Verma. Thank you guys.